नमस्कार, सलाम। न्यूज़ क्लिक के इस खास कार्यक्रम चुनाव चक्र में आपका एक बार फिर स्वागत है। मैं हूँ मुकुल सरल। त्रिपुरा चुनाव की तारीख नजदीक आ गई है। 16 फरवरी को यहाँ वोट पड़ेंगे। सभी दलों के घोषणा पत्र आ चुके हैं और उम्मीदवारों की संपत्ति और आपराधिक ब्यौरों को लेकर एडीआर की रिपोर्ट भी हमारे सामने है। त्रिपुरा में रैलियों का भी दौर जारी है, बल्कि तेज हो गया है और अब तो दिल्ली भी गर्मा गई है। स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की मांग को लेकर यहाँ वाम मोर्चा ने भी धरना प्रदर्शन किया है। तो शुरू करते हैं चुनाव चक्र। त्रिपुरा पर बात करने के लिए आज हमारे साथ हैं दो पत्रकार, दो रिपोर्टर। दिल्ली स्टूडियो में हमारे साथ हैं हमारे साथी पत्रकार मुकुंद झा और त्रिपुरा की राजधानी अगरतला से जुड़ेंगे वरिष्ठ पत्रकार राहुल राहुल सिन्हा। शुरुआत मुकुंद से कर लेते हैं। मुकुंद, त्रिपुरा चुनाव को लेकर दिल्ली में हलचल तेज हो गई है। शुक्रवार 10 फरवरी को सीपीआईएम ने यहाँ जंतर मंतर पर धरना दिया, आपने उसे कवर किया। तो वो क्या धरना था, क्या मांग थी, कैसा आपने उसे देखा, जरा बताइए हमारे दर्शकों को।
मुकुल जी, जैसा कि आप जान रहे हैं, त्रिपुरा का चुनाव 16 फरवरी को होना है और जब से 18 में पिछला विधानसभा चुनाव हुआ है उसके बाद से वहाँ राजनीतिक हिंसा का एक दौर शुरू हुआ। पंचायत चुनाव से लेके लोकसभा के चुनाव में हमने देखा और बाईपोल जो विधानसभा के हुए थे उसमें भी इस तरह की हिंसा की खबरें आती रहीं। जबकि जब वाम फ्रंट का शासन था उस दौरान इस तरह की राजनीतिक हिंसा की रिपोर्ट ना के बराबर थी। उस अस्थिरता रही होगी, कुछ हल्कों में हिंसा होगी, लेकिन इस तरह के ऑर्गेनाइज तरीके से हर चुनाव में पॉलिटिकल पार्टी के ऑफिस पर अटैक करना ये नहीं होता था। ये सारी चीज़ें इस चुनाव में भी जारी हैं।
जी, राहुल जी ने भी पिछली बार जब बात हो रही थी अगरतला से बताया था कि एक एक चाहे वो पंचायत चुनाव हो चाहे और स्थानीय निकाय के चुनाव हो, लगातार हिंसा का एक दौर जारी है। उसी को लेकर शायद चिंता है कि ये चुनाव भी निष्पक्ष और शांतिपूर्ण ना हो पाए।
ये वही इसी को लेके वाम फ्रंट जो मुख्य विपक्षी पार्टी है वहाँ पे इस समय वर्तमान में चुनाव में बीजेपी के आमना सामना सीपीएम और सीपीएम का अलायंस है और उसके बाद बीजेपी का अलायंस दोनों के बीच में ही है। तो ये लोग चुनाव आयोग पर भी सवाल उठाते हुए प्रदर्शन था। तो चुनाव आयोग ये सुनिश्चित करे कि वहाँ चुनाव निष्पक्ष तरीके से हो, क्योंकि पिछले दौर के चुनाव में हमने लोकसभा में भी देखा था किस तरीके से रिगिंग की शिकायतें आई, बूथ लूटी गई, कई जगह फिर दो, एक दो बूथों पर दोबारा से पोलिंग कराना पड़ा। तो ये सारी चीज़ें त्रिपुरा में होती रही हैं, ये पूरा इतिहास है और इसमें इसीलिए इनकी इनकी मांग है जो इस बार चुनाव आयोग है निष्पक्षता जाँच करा, इसको लेके देश भर के स्तर पर सीपीएम ने अलग अलग जगह प्रदर्शन किया था और दिल्ली में भी उसी के तहत प्रदर्शन था।
तो यहाँ दिल्ली यूनिट के ही लोग थे या त्रिपुरा से भी लोग आए थे? किस तरह से यहाँ पूरा एक माहौल था जंतर मंतर पर?
नहीं, त्रिपुरा के लोग तो त्रिपुरा के चुनाव में व्यस्त हैं, वहाँ अपना मेमोरेंडम और सारी इशू को दे रहे हैं और बाकी इलेक्शन कमीशन से पहले भी इनका डेलीगेशन मिला था जहाँ उन्होंने अपना मेमोरेंडम दिया था। दिल्ली में दिल्ली पार्टी के स्थानीय लोगों से जुड़े जो यूनिट है इनकी, वो पूरी यूनिट थी और सेंट्रल लीडर के तौर पे हनन मोल्ला, प्रकाश कारात और बाकी जो सेंट्रल लीडर्स भी दिल्ली में मौजूद थी, उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया और पूरी बताई। और इन्होंने बताया कैसे उनका एक कहना था जो पिछले चुनाव से लेकर अब तक सात लेफ्ट फ्रंट के जो 700 कार्यालय हैं उन पे हमले हुए हैं, एक्स सीएम माणिक सरकार तक पे हमले हमले किए गए। पूरा उनका लिस्ट है जो उनके सैकड़ों कार्यकर्ता किस तरह से मारे गए। चुनाव के बाद जस्ट हमने देखा था किस तरह से लेनिन की मूर्ति तोड़ने से वो पूरा हिंसा शुरू होता है बुलडोजर चला के, उसके बाद से हिंसा का दौर जारी है। उनको ये लग रहा है इस बार भी ऐसा ना हो चुनाव के दौरान, क्योंकि अभी जिस दिन चुनाव की घोषणा हुई उसी दिन हमने देखा वहाँ हिंसा हुई। उसके बाद इलेक्शन कमीशन को अपने तीन ऑब्जर्वर अपॉइंट करने पड़े। उसके बाद अभी दो सौ सेंट्रल यूनिट जो सीआरपीएफ की यूनिट है वो अपॉइंट की गई है। लेकिन उनका कहना
ये भी शिकायतें रही कि वहाँ नॉमिनेशन भरने तक में भी दिक्कतें आई लोगों को, रोका गया।
हाँ, वो बताया ये सीपीएम का कहना जो बाकी लोग जो नॉमिनेशन फाइल करने डीएम ऑफिस, एसडीएम ऑफिस जा रहे हैं, तो बाहर सत्ताधारी दल के गुंडे वहाँ मौजूद हैं जो उनके नॉमिनेशन पेपर छीनने की कोशिश करते हैं और नॉम एसडीएम कार्यालय के बाहर मारपीट हो रही है, इस तरह की खबरें आरोप है।
ये सीपीएम का आरोप है।
और उसके अलावा जैसे अब इस चुनाव में अब सबसे बड़ा तो जैसे हम बाकी उसमें भी देखें तो हर पार्टी हिंसा की, बीजेपी कहती है लेफ्ट हिंसा कर रही है, लेकिन अभी तक जो रिपोर्टेड मीडिया आ रहा है जिसमें दिख रहा है उसमें हमने सीपीएम के कार्यालय को जलते हुए देखा है पिछले कुछ दिनों में।
तभी सीपीएम, वाम मोर्चा और इसके सहयोगियों ने सबसे बड़ा जो नारा दिया है वहाँ, लोकतंत्र लोकतंत्र बचाओ, सेव डेमोक्रेसी, संविधान बचाओ, ये एक और कानून व्यवस्था, ये ये उनका एक मुख्य नारा है।
हाँ, विकास भी ज़्यादा इस बार चुनावी हिंसा, राज्य में शांति हो, इसको लेके पूरा चुनाव कैंपेन चल रहा है और इसी के तहत इनकी मांग है शांति से कम से कम चुनाव होने दिया जाए, उसके बाद जिसकी सरकार नंबर मिलेगा।
तो क्या मेमोरेंडम दिया गया, कैसे, क्या कोई वहाँ कोई और ऑफिशियल पहुँचा, कोई अधिकारी, कुछ किसे संबोधित किया गया फिर?
ये चुनाव चुनाव मेमोरेंडम इस तरह कोई नहीं था, एक तरीके का विरोध प्रदर्शन था। वो विरोध प्रदर्शन इलेक्शन कमीशन और सेंट्रल सरकार के खिलाफ था, होम मिनिस्ट्री के खिलाफ था। जिस तरीके से वहाँ चुनाव के दौरान हिंसा हो रहा है उसको कंट्रोल नहीं किया जा रहा। हालांकि सीपीएम की तरफ से एक डेलीगेशन सीताराम येचुरी के नेतृत्व में पहले ही इलेक्शन कमीशन से मिला था और उसने अपनी सारी जो शिकायतें थी, जो शिकायतों को लेके और जो मांगों को लेके आज प्रदर्शन कर रहा था, वो उसने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को सौंपा था। लेकिन हालांकि उनका कहना उसके बाद भी अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है और एक तरीके से देश को बताना चाहते हैं वहाँ क्या हालात हैं त्रिपुरा के अंदर।
तो तभी वो दिल्ली में ये प्रोटेस्ट हुआ और कहा भी जाता है कि दिल्ली ऊंचा सुनती है।
दिल्ली में प्रदर्शन कर।
तो खैर हम दर्शकों हम आपको बता दें कि वहाँ शांतिपूर्ण चुनाव, निष्पक्ष चुनाव एक बड़ी चुनौती है। और अब आपको सुनवाते हैं कि सीपीआईएम के वरिष्ठ नेता प्रकाश कारात का क्या कहना है।
पिछले पाँच साल का अनुभव ये है कि वहाँ कोई भी चुनाव हुआ हो, पंचायत से लेके लोकसभा का चुनाव, वो कोई भी चुनाव निष्पक्ष तरीके से नहीं हो पाया है और बहुत बड़ी धांधली हुई है। लोगों को वोटिंग से रोका गया है, उम्मीदवारों को अपने चुनाव प्रचार के काम से रोका गया है और भारी हिंसा भी हुई है। इसीलिए हमें यही शंका है कि 16 फरवरी को त्रिपुरा में चुनाव अभियान तो चल रहा है, लेकिन वोटिंग के दिन लोगों को वोट देने का मौका मिलेगा या नहीं, इसके बारे में हमें बहुत शंका है। इसीलिए बार बार हम चुनाव आयोग को इसके बारे में बताया है, लेकिन वहाँ हमें पता है कि किस तरह के गुंडा राज चलता है। तो आ, ये पूरे देश की जनता को इस पर जागृत करने की ज़रूरत है कि त्रिपुरा के चुनाव इस बार निष्पक्ष और शांतिपूर्वक तरीके से हो और ये लोगों का जो दबाव होना चाहिए पूरे देश में कि त्रिपुरा में इस तरह के पीसफुल डेमोक्रेटिक इलेक्शन हो।
चुनाव आयोग का कहना है कि उन्होंने तीन अपने ऑब्जर्वर्स वहाँ पे पर्टिकुलरली भेजे हैं और कंपनी सी सीआरपीएफ की कंपनीज भी बैठी हैं। क्या आप लोगों को चुनाव आयोग पे लेट से कहीं?
जिस दिन चुनाव आयोग ने चुनाव का घोषणा किया उसी दिन हमला हुआ था कांग्रेस के कार्यकर्ताओं पर और सीपीएम के कार्यकर्ताओं पर, तब उन्होंने तीन ऑब्जर्वर्स को भेजा है। लेकिन ये हमें पता है चुनाव आयोग के यहाँ कर सकते हैं, लेकिन जब तक सख्ती से वो वहाँ के प्रशासन के खिलाफ भी कार्रवाई नहीं करती है। अभी मैंने कहा केस नहीं फाइल हो रहा है, अभी लोगों के जो गलत काम कर रहे हैं उसके खिलाफ केस नहीं फाइल हो रहा है, तब उसको चुनाव आयोग का पूरा अधिकार है प्रशासन में इंटरवीन करके वहाँ डिसीशंस लेने के लिए, ये करना चाहिए उनको।
अब चलेंगे अगरतला में अपने वरिष्ठ पत्रकार राहुल सिन्हा जी के पास। राहुल जी, आपका स्वागत है।
नमस्ते।
राहुल जी, सभी दलों ने अपने घोषणा पत्र जारी कर दिए हैं। वाम मोर्चे का पहले ही आ गया था घोषणा पत्र सबसे पहले शायद, फिर कांग्रेस ने भी जारी कर दिया, भाजपा ने भी जारी कर दिया। तो जरा सा मुझे जबकि वैसे भाजपा को घोषणा पत्र की जगह रिपोर्ट कार्ड जारी करना चाहिए था, क्योंकि वो पाँच साल से शासन में है। खैर, तो ये जो घोषणा पत्र हैं अलग अलग आपने सब देखे होंगे, पढ़े होंगे, तो जरा इनकी खूबियाँ और खामियों के बारे में हमारे दर्शकों को बताइए,
जी, पहली बात तो ये कि कांग्रेस ने जो घोषणा पत्र जारी किया है वो छोटी सी है, ज्यादा बात उसमें नहीं है।
क्योंकि वो अलायंस में है वाम मोर्चे के साथ।
लेकिन हाँ, हाँ, वाम मोर्चे ने जो इश्तिहार जारी किया था, घोषणा पत्र जारी किया था, उससे काफी काफी सारी बातें उनकी मिलजुल खाती है।
जी।
और ऐसे कोई वादे हमने तो नहीं देखे जो आ, ऐसी हो कि आप पूरा ना कर सके।
और जैसा कि आ, मैंने आ, कल मैं गया था नौ तारीख को मैं एक मीटिंग में गया था वहाँ पे पवन खेरा जी थे। वहीं पे उन्होंने भा, जो भाषण दिया वहाँ कहा कि हम लोगों ने जो वादे किए हैं हम गारंटी देते हैं कि वो पूरा करें। तो ऐसा लग रहा है एक हाँ जैसे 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 कि नौकरियों के बारे में नौकरियाँ देना रोज हाँ कांग्रेस से शुरू कर रहा हूँ।
तो जरा एक एक कुछ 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 महत्वपूर्ण बिंदु बताइए। ये ये कांग्रेस से शुरू कर रहे हैं आप। जी जी।
वाम वाम मोर्चे की बात मैं पहले ही बता चुका हूँ मैं उसमें जान नहीं रहा हूँ। तो वाम मोर्चे ने जो हाँ वाम मोर्चे ने जो वाम मोर्चे ने जो पाँच साल में ढाई लाख नौकरियाँ या रोज़गार जुटाने की बात कही है कांग्रेस भी वही वही बात दोहरा रही है।
वो उसे दोहरा दीजिए थोड़ा सा। वाम मोर्चे का भी
बिजलियों की बिजली की जो खपत है जो पचास यूनिट तक अगर आप बिजलियों की खपत करते हैं तो आपको बिजली की कोई बिल नहीं देने पड़ेंगे लेफ़्ट फ्रंट ने कहा था। तो कांग्रेस तो इससे भी थोड़ा आगे जाके कहेगी कि सौ यूनिट तक वो मुफ़्त देगी। ऐसी ही बातें हैं बच्चों की स्कूल की व्यवस्था शिक्षक की व्यवस्था करने की बात, ये भी ये भी बात भी आई है। और बात ये आई, ये भी आई है कि जो अल्प, अल्पसंख्यक है, उनकी जो सुरक्षा है, ये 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 बात वाम मोर्चे की इश्तेहार में भी है, कांग्रेस की इश्तेहार में भी है। देखा जाए तो वाम मोर्चे की इश्तेहार थोड़ी बड़ी है वादे ज़्यादा है, लेकिन कांग्रेस की इश्तेहार छोटी है, लेकिन वो भी वादे जो है
तो वाम मोर्चा एक बड़ा दल है क्योंकि इस गठबंधन में वो 43 43 सीटों पर लड़ रहा है। और मैं बता दूँ और भी अपने दर्शकों, वाम मोर्चे ने ग्रामीण अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देना, गरीबों को हर साल 200 दिन काम देना और पुरानी पेंशन ओपीएस इसकी भी बहाली की, इसकी भी बहाली का वादा किया है।
हाँ। हाँ जी।
जी।
कांग्रेस भी यही बात दोहरा रही है, पुरानी पेंशन व्यवस्था को वापस लाना।
जी।
ऐसे जो जो वादे
और जी, कांग्रेस ने एमएसपी को लेकर भी कुछ कहा है।
एमएसपी को लेकर कहा कि एमएसपी बढ़ाएँगे, किसानों की आय बढ़ाएँगे, ये जो वादे हैं जो आमतौर पे किसान आंदोलन के समय से चर्चा में रही है, किसानों के लेकर मजदूरों को लेकर जो बातें हैं, वाम वाम फ्रंट और कांग्रेस वाले जो जिस बात को फोर फ्रंट में लाना चाहते हैं, वही बातें अमूमन लेफ़्ट फ्रंट और कांग्रेस दोनों के इश्तेहार में हम देख पाते हैं। अब आते हैं बीजेपी की इश्तेहार में। ये लोग जैसा कि आपने कहा कि रिपोर्ट कार्ड देनी चाहिए थी, तो पिछले बार उन्होंने एक विजन डॉक्यूमेंट जारी किया था जिसे जिसमें दो सौ निन्यानवे वादे थे, और इस बार ये जो आ, कल जेपी दस नौ तारीख को जेपी नड्डा जी के हाथों उनका जो संकल्प पत्र है इसका उद्घाटन हुआ, लेकिन इस बार इनके जो वादे हैं ये दो सौ निन्यानवे से घट के चौबीस में आ गए, सिमट के चौबीस में आ गए। ये कैसा चमत्कार है या कैसे समरी है ये समझना थोड़ी मुश्किल है, लेकिन कुछ कुछ बातें हैं जो आ, बाहर के लोगों के लिए समझना जरा ज़रूरी है। जैसे कि मैं, इन्होंने कहा कि ये एक और नई यूनिवर्सिटी खोलेंगे, यहाँ के जो पूर्व राजा थे, महाराजा वीर विक्रम किशोर माणिक्य बहादुर, इनके नाम से एक यूनिवर्सिटी खोलेंगे ट्राइबल्स के लिए, ट्राइबल ट्राइबल एरिया।
जी।
लेकिन आपको बता दूँ, अगरतला शहर में जो सबसे बड़ा कॉलेज हुआ करता था, जो ये भी महाराजा वीर विक्रम के नाम पे है, इस इन्हीं के नाम पे इस कॉलेज की कैंपस को लेके वाम मोर्चे की सरकार पहले ही एमबीबी यूनिवर्सिटी बना चुकी है, तो ये नया क्या देने वाले हैं। तो ऐसे ही कुछ बातें हैं जो, और कुछ बातें हैं जो आपको अगर आप गौर से देखें तो लगेगा कि वोटर्स को बाकायदा घूस देने की बात हो रही है। जैसे कि ट्राइबल समाज के जो मुखिया है, जितने भी मुखिया है, इन्हें आप, इन्होंने कहा कि हम पांच हजार रुपए देंगे, और जो केंद्र सरकार की योजनाएँ हैं, ये जो प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि हो, या फिर ये अन्नपूर्णा योजना हो, या उज्ज्वला योजना हो, इनकी जो वादे हैं ये फिर इनमें डाले गए। अमूमन ये लगता है कि बीजेपी के पास देने के लायक नया कुछ नहीं बचा है, लेकिन बातों की घुमाफेरी करके वो अपने वादे, अपने बातें रखना चाह रहे हैं।
राहुल जी, त्रिपुरा में रैलियों का दौर भी बहुत तेज है। बीजेपी ने तो पूरी ताकत झोंक दी है। गृह मंत्री अमित शाह से लेकर रक्षा मंत्री रा, राजनाथ सिंह, यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ वहाँ रैलियाँ और रोड शो कर चुके हैं। प्रधानमंत्री भी 11 और 13 को उनकी रैलियाँ हैं त्रिपुरा में। तो रैलियों में जिस तरह के बातें हो रही हैं, जिस तरह के हमले हो रहे हैं और दूसरे भी दलों ने अपने स्टार कैंपेनर उतारे हैं, तो रैलियों को लेकर उनमें कितनी भीड़ आ रही है, लोगों की क्या प्रतिक्रिया है, उस पे खास तौर से बताइए। लोगों की प्रतिक्रिया क्या है, किस तरह माहौल दिख रहा है?
लोगों की प्रतिक्रिया अगर देखें तो आपको पता है कि पिछले उनसाठ महीनों में कैसे माहौल रहे हैं त्रिपुरा में। इसको अगर आप ध्यान में रखें तो मैं इन दिनों जिस, जिन रैलियों में मुझे जाने का मौका मिला है, मुझे ये नजर आया है कि लोगों की डर जो है वो टूट रही है, वो सामने आ रहे हैं, झूमते हुए रैलियों में ज्वाइन कर रहे हैं। और दूसरी बात, सबसे जरूरी बात यह है, त्रिपुरा का ये कल्चर रहा कि ये त्रिपुरा के लोग पॉलिटिकली कॉन्शियस है, तो ज्यादा अगर आप लंबा भाषण देंगे तो वो सुनते नहीं है, धीरे धीरे अपने आप उठ के चले जाते हैं। लेकिन इस बार मैंने ये ट्रेंड देखा है, मीटिंग्स हालाँकि ज्यादा देर तक नहीं चल रही है, घंटा डेढ़ घंटा भर की चल, चल रही है, लेकिन जो लोग मैदान में आ रहे हैं, रैलियों में आ रहे हैं, आखिर तक वो बैठे हैं, सुन रहे हैं और रिस्पॉन्ड कर रहे हैं।
ये सभी दलों के लिए स्थिति है या किसी खास दल के लिए?
बिल्कुल नहीं, ये लेफ्ट फ्रंट और काँग्रेस की जो रैलियाँ हो रही है इसमें ये देखने को मिला है। और दूसरी बात, बीजेपी की जो रैलियाँ हो रही है, पिछले पांच, पांच साल पहले इनकी रैलियों में जो रिस्पॉन्स थी, जो लोग उमड़ कर आ रहे थे, ये छवि इस बार दिखाई नहीं दे रही है।
जो स्टार कैंपेनर आ रहे हैं, अमित शाह, गृह मंत्री जी, रक्षा मंत्री, यूपी के मुख्यमंत्री, इनकी रैलियों का क्या हाल है, ये जरा सा बताइए।
ये रैलियों में लोग ज़्यादा जुटा नहीं पा रहे हैं, लेकिन जो लोग जिन्हें रेगा, मनरेगा के काम का झांसा दे के कुछ पैसे दे देंगे या डरा धमका के कुछ लोगों को ये ला तो रहे हैं, लेकिन ये भी देखा गया है कि नड्डा साहब की जो रैली हुई दोनों जगह काफ़ी सारे कुर्सियाँ खाली थी। तो इससे पता चलता है कि लोगों का रुझान किस तरफ़ है।
जी, लोगों का रुझान वैसे 16 तारीख को ही पता चल पाएगा जब वो वोट डाल देंगे। आ, एक एडीआर की रिपोर्ट भी आई है और उसने बताया है कि कितने करोड़पति हैं इस चुनाव में त्रिपुरा के, और 60 सीटों के लिए कुल दो सौ उनसठ उम्मीदवार हैं, यानी 259, 259।
जी।
उनमें से 45 उम्मीदवार करोड़पति हैं और 41 के खिलाफ आपराधिक मामले हैं। और मजेदार बात यह है कि करोड़पति उम्मीदवारों में पहले दो जो हैं वो त्रिपुरा के मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री हैं। उप मुख्यमंत्री पहले नंबर पर हैं, मुख्यमंत्री दूसरे नंबर पर हैं, और तीसरे नंबर पे हैं टिपरा मोथा के अभिजीत सरकार। तो इस सबको लेकर क्या इन चीजों पर भी त्रिपुरा की जनता ध्यान देती है, एडीआर की रिपोर्ट पर, या इस तरह के लोगों के राजनीतिक और आपराधिक इतिहास पर, उनकी संपत्ति को लेकर वहां किस तरह का एक सोच है?
बिल्कुल। जैसा कि आपने कहा कि 45 उम्मीदवार ऐसे हैं जो करोड़पति है और उनमें से जो सबसे अमीर है वो राज्य के उप मुख्यमंत्री है। ये जो बात है इससे पता चलता है कि आप अगर आप ध्यान से देखेंगे ये ये जो करोड़पति है ये ज्यादातर बीजेपी के है, तो उम्मीदवार जो है ये ज्यादातर बीजेपी के है। जो सर जो पार्टी पाँच साल पहले यहाँ पे सत्ता पे नहीं थी, जिन लोगों को कोई नहीं जानता था, ऐसे ऐसा कैसे हो सकता है कि पाँच साल में इनकी संपत्ति इतनी बढ़ जाए कि एडीआर को भी इस बात का नोटिस लेनी पड़े। तो इससे आपको पता चलता है कि भ्रष्टाचार बीजेपी की जो जब पाँच साल है उसमें कितना बढ़ा है। ये तो एक दूसरी एक बात है। और जो आपराधिक मामलों की बात है, कुछ तो ऐसे है जेन्युइन है कि जिनके खिलाफ मुकदमे पहले से है, राजनीतिक लोग पर मुकदमे होते रहते हैं। लेकिन ये भी है कि जो बाहुबली है भाजपा के, इनके खिलाफ भी बहुत से मामले हैं और कुछ मामले ऐसे हैं जो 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 अपोजिशन वाले हैं उनके खिलाफ मामले दर्ज कराए गए हैं, झूठे मामले, ऐसा उनका भी मानना है कि
जी जी, राजनीति में चलता है ये, क्योंकि धरना प्रदर्शन पे भी एफआईआर और मुकदमे हो जाते हैं। और जी, अब मैं एक स्टोरी की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहूंगा और अपने दर्शकों का भी जरा सा मैं उसका उल्लेख कर दूं।
ये
आ, ये है बर्खास्त शिक्षकों को लेकर।
न्यूज़ क्लिक में ही दीपांकर सेन गुप्ता की रिपोर्ट है, हमारे यहाँ पढ़ सकते हैं लोग उसे, जिसमें बताया गया है कि 2010 और 2013 में दो बैचों में जो भर्ती किए गए थे 10,000 से ज़्यादा शिक्षक, वो कोर्ट के उसमें आदेश आया, काफ़ी विवाद रहा, वो बर्खास्त कर दिए गए। हालाँकि भाजपा ने अपने 2018 के चुनावी वादे में कहा था कि वो शिक्षकों को बर्खास्त नहीं करेंगे, लेकिन उसे पूरा नहीं किया या उन्हें बहाल करेंगे, उसे पूरा नहीं किया गया इस वादे को। अब इन शिक्षकों का परिवार बहुत बदहाल है। इनमें से दो को सीपीआईएम ने अपना उम्मीदवार बनाया है। तो कहा जा रहा है कि बर्खास्त शिक्षकों में एक उम्मीद की किरण जागी है। इस खबर को लेकर कुछ, या ये जो बर्खास्त शिक्षक हैं इनके बारे में कुछ जरा सा और बताइए।
बिल्कुल, पहली बात तो ये है कि ये, ये जो बर्खास्त शिक्षक है इन्हें बहाल किया था पहली बार लेफ्ट फ्रंट गवर्नमेंट ने, अदालत की आदेश से इनकी नौकरियाँ गई। तो जब नौकरियाँ गई तो लेफ्ट फ्रंट गवर्नमेंट ने ये कोशिश किया था कि तेरह हजार पोस्ट क्रिएट करके इन्हें और जो भी नौकरियाँ पा सकते हैं इन्हें बहाल किया जाए, लोग बढ़ाए जाए। लेकिन इन पर भी मुकदमे चले तो ये ये जो नियुक्ति थी उसे रोकना पड़ा। बीजेपी ने अपने अपने जो वादे, चुनावी वादे थे उसमें कहा था कि उनकी ये जो समस्याएँ हैं इनका एक सॉल्यूशन वो निकालेंगे, मानवीय मानवीय दृष्टिकोण से देखेंगे। और हिमंत बिस्वा शर्मा जो है, जो आसाम के मुख्यमंत्री है, तो इन्होंने कहा था कि इनका हम कॉन्स्टिट्यूशनल सॉल्यूशन निकालेंगे, अगर आप हम नहीं करते हैं तो आप ये मेरा बात आप रिकॉर्ड कर लीजिए, आप घुमा घुमा के चलाना। तो लोग जो है ऐसे ऐसे बातों पे प्रभावित हुए थे। दस हजार तीन सौ तेईस वाले जो शिक्षक है उन्होंने भी सोच समझा था, सोचा था कि अगर भाजपा आती है और कुछ, क्योंकि केंद्र में उनकी सरकार है, अगर कुछ दोनों सरकारें मिलके कुछ कर पाती है तो हमारी जिंदगियाँ बच जाएँगी। लेकिन हालात ये है कि इस सरकार ने इन, इनकी समस्या का कोई समाधान नहीं निकाला। डेढ़ सौ से ज्यादा लोग अब तक जो शिक्षक थे पहले, उनकी मौत हो चुकी है गरीबी की वजह से, बदहाली की वजह से, बीमारियों की वजह से। और जब ये ये जो शिक्षक है, ये जब अपने मांगों को लेकर रास्ते पे उतरे, मुख्यमंत्री को मिलने की कोशिश की, इन पर लाठियाँ बरसाई गई, आँसू गैस छोड़े गए, ये आलम रहा। तो इस बार जब लेफ्ट फ्रंट अपने, जैसा कि आपने कहा कि लेफ्ट फ्रंट ने दो कैंडिडेट्स उतारे हैं जिनमें से ये है, तो ऐसा माहौल है दस हजार तीन सौ तेईस जो शिक्षक है वो चाहते हैं कि इस सरकार का बदलाव हो, ताकि, क्योंकि लेफ्ट फ्रंट ने अपने इश्तेहार में ये कहा है कि अगर लेफ्ट फ्रंट की सरकार आती है या लेफ्ट फ्रंट के लेते हुए कोई सरकार बनती है तो इनके फिर से बहाल करेंगे और जो मारे गए हैं अगर उनके परिवार में से भी कोई है जिन्हें नौकरी दी जा सकती है तो उसका भी वो ख्याल रखेंगे। तो ये ये आलम है। और लोग, त्रिपुरा के लोग जो है ये जो दस हज़ार तीन सौ तेईस शिक्षक है, ये इन्हीं के घरों के हैं। तो इनके बारे इनके बारे में त्रिपुरा के लोगों में एक हमदर्दी, एक सिंपैथी का माहौल बराबर है।
जी बेशक। एक आखिरी कमेंट, कुछ पूरा जो सीनियरियो है, पूरा जो चुनाव अब, क्योंकि चुनाव अब आपसे हम शायद वोट के बाद ही बात करेंगे, अब वोट पड़ने जा रहे हैं सोलह तारीख को, तो कोई आखिरी टिप्पणी कुछ इस चुनाव को लेकर विशेष जो हम लोग जानना हमें जरूरी है?
बिल्कुल। पहली बात तो मैं ये बता दूँ कि 16 तारीख को चुनाव होने हैं, लेकिन कै, चुनाव कैसे होंगे? जैसा कि आपने पहले इस शो की पहले शुरुआत में दिखाया कि वामपंथी पार्टियों ने, सीपीएम ने जंतर मंतर में धरना दिया, इलेक्शन कमीशन में वो जा रहे हैं। तो 10 तारीख सुबह सीपीएम के महासचिव जो है सीताराम येचुरी त्रिपुरा में थे, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। उसके बाद उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने ये कहा कि जनता का जो मूड है, हमें हमें जितना पता चल रहा है कि जनता तैयार है इस सरकार को बाहर फेंकने के लिए, लेकिन चुनाव आयोग को ये निश्चित करना है कि चुनाव हो, लोग निडर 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 होके बिना किसी दबाव के दबाव के वोट देने जा सके। और अगर ये चुनाव आयोग ये निश्चित नहीं कर सकती है तो त्रिपुरा के लोग तैयार है कुछ किसी भी हद तक जाने के लिए। इसलिए मेरी ये आ, मैं ये समझता हूँ कि 16 तारीख के चुनाव जो है और इसके पहले की जो एक दो दिन और दो आते हैं, ये बहुत क्रुशियल होने वाली है, क्योंकि आपको आपको और आपकी माध्यम से देश की जनता को ये पता चलना जरूरी है कि चुनाव को रिग करने के लिए बहुत बहुत सारा पैसा बाहर से त्रिपुरा आ चुकी है, कई सौ करोड़ रुपए, और कंस्टिट्यूएंसी वाइज बाइक वाहिनी बनाई जा रही है जो रिग करने के लिए काम आए। तो इसे कमीशन कैसे निपटेगी, कैसे कमीशन त्रिपुरा के लोगों के जो मूलभूत लोकतांत्रिक हक है अपना वोट अपने आप अपने आप डालना, ये कैसे निश्चित करती है, ये सबसे बड़ी चुनौती त्रिपुरा के चुनाव से कमीशन के लिए।
जी, जैसे सीता ने भी कहा कि आ, किसी भी हद तक, यानी लोकतंत्र और संविधान को बचाने के लिए वाकई हमें किसी भी हद तक जाना चाहिए, क्योंकि लोकतंत्र और संविधान रहेगा तभी हम और हमारा देश रहेगा। तो राहुल जी बहुत बहुत शुक्रिया।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल
अब आप नजर रखिए, हम आपसे फिर रिपोर्ट लेंगे कि कैसा रहा चुनाव, कैसे पड़े वोट। फिलहाल शुक्रिया, नमस्कार।
बिल्कुल। नमस्कार।
तो दोस्तों आपने सुना हमारे साथी रिपोर्टर मुकुंद की भी रिपोर्ट और त्रिपुरा की राजधानी अगरतला से राहुल सिन्हा का पूरा बयान, पूरी बातें, उनकी समीक्षा, विश्लेषण। तो एक बड़ा मुद्दा त्रिपुरा चुनाव में यह है कि चुनाव हो पाएँगे ठीक से, शांति से, निष्पक्षता से। चुनाव में कौन जीतेगा हारेगा ये तो एक बात का सवाल है। चुनाव हो पाना, चुनाव होना, वाकई में चुनाव होना, जिसे कहते हैं चुनाव, चयन का अधिकार जो है हमारा, हम उस अधिकार का निडरता से, बेखौफ ढंग से अपनी इच्छा अनुसार प्रयोग कर सकें और उसमें पैसा और बाहुबल ना प्रयोग हो, ये बहुत ज़रूरी है। और इसे तय कौन करेगा? इसे तय करेगा हमारा चुनाव आयोग, जो एक संवैधानिक संस्था है, जिसका इस देश के करोड़ों लोगों का, करोड़ों लोगों को जिस पर विश्वास है, उसे ये फिर साबित करना है कि वो निष्पक्ष आयोग है, स्वायत्त आयोग है। और ये उसके लिए, ये चुनाव इन दलों के साथ साथ चुनाव आयोग के लिए भी एक चुनौती और एक परीक्षा है। हम उम्मीद करेंगे कि वो अपनी परीक्षा में खरा उतरेगा और त्रिपुरा में शांतिपूर्ण और निष्पक्ष चुनाव हो पाएंगे। तो दोस्तों, फिर अगले एपिसोड में मिलेंगे चुनाव की और जानकारी लेकर। शुक्रिया, नमस्कार।